मा बनते ही इतनी मोटी हुई बिपाशा बास। कभी थे आक्ट्रोस के six-pack subs लेकिन आव बाप्स की जगा दिखने लगा है पीट। क्या प्रेग्नेंसी के बाद वजन कम नहीं कर पाई हैं बिपाशा। आक्ट्रोस के हाल या लुक को देख मायूस हुए फैंस। जे हां बॉलिवड अदाकारा विपाशा बासू एक वक्त पर अपने परफेक्ट फिगर के लिए मश्यूर थी। लेकिन अब आक्ट्रोस मा बनने के बाद काफी मोटी हो गई है। और उनके इस लेटिस्ट वीडियो को देख उनके फांस ने इस बात पर गौर किया है कि आब आक्ट्रोस पहले के मुकाबले काफी बदल गई है। वो आक्ट्रोस जिनके पास कभी परफेक्ट बॉडी हुआ करती थी। उनके जैसा फिगर होने का खुआब हर लड़की देखा करती थी। लेकिन अब मा बनते ही उनके पूरे फिगर की काया पलट हो गई है। दरसल हाल ही में विपाशा को मुंबई के बांदरा में एक सालून के बाहर स्पॉट किया गया। इस दोरान वो ओल रेड लुक में संग्लासस लगाए नजर आई। वहीं विपाशा जैसे ही सलून से अपना मेक ओवर करवा कर बाहर निकली तो पाप्स ने उन्हें अपने कैमरे में कैद कर लिया। इस दोरान पाप्स ने विपाशा से बाचीत भी की। इसके बाद विपाशा ने हलकी बारिश में खड़ी होकर हाथ में च्छाता लिए पैपराजी को जम कर पोस भी दिये। हलाकि विपाशा का ये विडियो जब सोशल मीडिया पर वारल हुआ तो उन्हें देख उनके फांस शौक गए। कुछ लोगों को तो ये विडियो देख इस बात पर यकीन भी नहीं हो रहा है कि ये विपाशा ही है। दरसल विपाशा मा बनने के बाद काफी बदल गई है। उन्होंने अपनी प्रेग्नेंसी के दौरान काफी वेट गेन कर लिया है। हाला कि वो मा बनने के आठ महीनों के बाद भी अब तक अपना वेट लोस नहीं कर पाई। जबकि आलिया भट ने अपने प्रेग्नेंसी के महस तीन महीने बाद ही अपना फेट्र ट्रांसफोर्मेशन दिखा कर लोगों को चौका दिया था। लेकिन विपाशा को देखकर ऐसा लगता है कि वो प्रेग्नेंसी के बाद अपना वेट लोस नहीं कर पा रही। तब ही तो वो मा बनने के आठ महीने बाद भी काफी मोटी दिख रही है। ऐसे में जब फांस ने उनका ये लेटस्ट वीडियो देखा तो वो उनके मोटापे को देख उनका मजाक उड़ानी लगे। एक यूजर ने लिखा बिपाशा बस हूँ ये हाथी कब बन गई। एक यूजर ने लिखा मम्मी बनने के बाद काफी चीन जाया है। वहीं एक यूजर ने बिपाशा के मोटापे का मजाक बनाते हुए ये तक लिख दिया कि एक पल के लिए ऐसा लगा जैसे कृष्ण अभिशेक अपने शो के गेट अप में है। तो वहीं एक यूजर ने बिपाशा के लुक को देख कर ये कमेंट किया बहुत कुछ पदल गया है। तो वहीं किसी ने बिपाशा को देख कर उनकी तुलना राखी सावन से की तो किसी ने स्वराभास कर से। इसी तरह से लगतार यूजर्स कमेंट कर बिपाशा की मुटापे का मजाक उड़ा रहे हैं मतादे कि बिपाशा बसू ने करन सिंग ग्रोवर से साल 2016 में शादे की थी शादे के 6 साल बाद उनके घर में नन ही परी आई जिसका नाम उन्होंने देवी रखा है बिपाशा बसू की बेटी देवी बेहद क्यूट है उनके तस्वीरे इंटरनेट पर आते ही छाजाती है बिपाशा भले ही इन दिनों फिल्मी दुनिया से दूर है लेकिन वो सोशल मेडिया के जर्ये फांस के साथ जोड़ी रहती है वो अकसर अपनी और अपने फैमली के साथ तस्वीरे और वीडियोज शेयर कर फैंस को नई अपडेट देथी रहती है बीते दिनों ही आक्टरस अपनी बेटी के साथ पहली बार वेकेशन के लिए गुवर रवाना हुई थी जहां बेपाश्वा ने अपनी पेटी देवी के आठवे महिने के जनम दिन का जश्न मनाया था इस दुरान की कई तस्वीरे भी उन्होंने शेयर की थी बीर रपोर्ट E24 झाल झाल